नमस्कार दोस्तों, और study with gyan prakash में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो army public school old cantt Prayagraj से वैकेंसी है और यहाँ पर जो टीचर्स हैं उसमें पीजीटी के लिए केमिस्ट्री और कंप्यूटर साइंस की वैकेंसी है, टीजीटी के लिए सोशल साइंस की वैकेंसी है। इसके अलावा देखेंगे तो एक्टिविटी टीचर्स के अंतर्गत physical education teacher, art and craft teacher की वैकेंसी यहाँ पर आई हुई है। तो ये विज्ञापन आज के अखबारों में है और यहाँ पर अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो सौ रुपये आपको देना पड़ेगा। हालांकि इन्होंने यहाँ पर जो नोटिफिकेशन जारी किया है इसमें लिख रखा है कि please visit our school website A P S old cantt A L D dot in to download application form, educational qualification and age criteria E T C. लेकिन फ्रेंड्स अभी, अ, जब आज के अखबारों में ये नोटिस पब्लिश हुई है तो इनकी जो वेबसाइट है मैं आपको दिखा देता हूँ, यही है वेबसाइट। और इस वेबसाइट पर अभी खैर इनका जो एप्लीकेशन फॉर्म वगैरह है ये अभी नहीं आया हुआ है, थोड़ी देर के बाद आ जाएगा। और यही एप्लीकेशन, अ, मतलब आप यहाँ से डाउनलोड कर पाएंगे। तो क्या करना है आपको, आपको बता देते हैं। देखो, अगर आपकी उम्र जो है एक अप्रैल 2024 को 40 साल या इससे कम है और आप फ्रेश कैंडिडेट हैं तो आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो आप सत्तावन साल तक आवेदन कर सकते हैं। तो डिजायरेबल क्या रहेगा, पीजीटी में आप जानते ही हैं कि आपका एग्रीगेट 50% मार्क होना चाहिए पीजी में, प्लस आपने बीएड किया हुआ हो तो, और थोड़ा सा आप हिंदी और अंग्रेजी में पढ़ा सकते हो तो आप यहाँ पर आवेदन कर पाएंगे। केमिस्ट्री और कंप्यूटर साइंस है तो यहाँ पर तो खैर पूरा सिलेबस जो होता है वो इंग्लिश में ही होता है, लेकिन आपको पता ही है कि ये मतलब इंग्लिश बड़ी सरल होती है, इसमें कोई दिक्कत आती नहीं है। टीजीटी में सोशल साइंस के लिए वैकेंसी है और उम्र सीमा मैंने बता दिया कि अगर आप फ्रेश कैंडिडेट हैं तो 40 साल, अगर आप एक्सपीरियंस रखते हैं तो सत्तावन साल तक आप आवेदन कर सकते हैं। आपका जो, अ, डिजायरेबल है गुड एकेडमिक रिकॉर्ड होना चाहिए, English communication skill, computer proficiency होना चाहिए। आवेदन कैसे करना है तो जो अभ्यर्थी हैं वो official website A W E S India dot com पर जाएं। हालांकि यहाँ पर भी, अ, अभी ये फॉर्म आया हुआ नहीं है जब मैं वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि ये वैकेंसी अभी अमर उजाला में आज ही प्रकाशित हुई है। तो मुझे लग रहा है कि दोपहर तक या उसके बाद जब आप इस वेबसाइट पर आएंगे तो आपको फॉर्म वगैरह मिल जाएगा। दोनों वेबसाइट पर अभी कहीं कोई लिंक नहीं है इसका उपलब्ध, और जैसे लिंक उपलब्ध होता है या फॉर्म आता है मैं इसकी सूचना आपको अपने टेलीग्राम चैनल study with gyan prakash पर डाल दूंगा। वहाँ से जाकर आप, अ, अपना फॉर्म वगैरह डाउनलोड कर पाएंगे। या फिर अगर आप प्रयागराज में रहते हैं तो आप डायरेक्टली जो है जाकर स्कूल से संपर्क कर सकते हैं, army public school old cantt Prayagraj में, ठीक है।
तो बस कुछ करना कुछ नहीं है, आपको जो फार्म है वो ले लेना है और उसकी जो फ़ोटो कॉपी है, आपके जो एकेडमिक रिकॉर्ड्स हैं, एक्सपीरियंस वगैरह, उसके साथ लगाकर ये डीडी बनवानी है सौ रुपये की, जो कि नॉन रिफंडेबल होगी। और ये किसके फेवर में बनवानी है तो army public school old cantt Prayagraj, payable at Prayagraj. तो इतना काम करके आपको फॉर्म जमा कर देना है। अगर आप शॉर्टलिस्ट होंगे तो आप इंटरव्यू के लिए कॉल किए जाएंगे। The school management reserve all right selection rejection. No application will be accepted through email and no T A D A will be admissible. तो सैलरी कितनी मिलेगी तो as per A W E S rules, तो सैलरी आपको अच्छी खासी मिल जाती है। और लास्ट डेट इसकी 10 जुलाई है, ठीक है। तो लास्ट डेट इसकी 10 जुलाई है, इस बात पर ध्यान दीजिएगा। 10 जुलाई से पहले पहले आप ये फॉर्म सबमिट कर दें। और फ्रेंड्स एक वैकेंसी और भी है केंद्रीय विद्यालय से, तो ये वैकेंसी भी हम लोग एक बार देख लेते हैं। तो इसमें कौन कौन से पद है, देखो ये भी बता दें आपको पहले कि ये भी संविदा शिक्षक के लिए ही है और डायरेक्टली वॉक इन से ये भर्ती की जाएगी। और आपका जो इंटरव्यू होगा वो 2 जुलाई को होगा सुबह साढ़े आठ बजे। पद कौन कौन से हैं तो पीजीटी, अंग्रेजी, भौतिकी, जीव विज्ञान, हिंदी, भूगोल, कंप्यूटर विज्ञान, कंप्यूटर प्रशिक्षक, विशेष शिक्षक, विशेषज्ञ, खेल प्रशिक्षक, योग शिक्षक। टीजीटी में अंग्रेजी है, हिंदी, सामाजिक विज्ञान और विज्ञान के पद हैं। तो साक्षात्कार के समय ही सभी आवेदन पत्र संबंधित दस्तावेज फोटोकॉपी के साथ एवं पासपोर्ट आकार की फोटो स्वीकार किए जाएंगे। मतलब अपना डॉक्यूमेंट आप रेडी रखिएगा, जब इंटरव्यू होगा तो उस टाइम ही सभी जो आवेदन पत्र हैं संबंधित दस्तावेज की फोटोकॉपी के साथ और पासपोर्ट आकार की फ़ोटो के साथ स्वीकार किए जाएंगे। साक्षात्कार में उपस्थित होने के लिए उम्मीदवारों को कोई टीएडीए नहीं मिलेगा। विस्तृत निर्देशों के लिए यथापात्रता, आवेदन, प्रदर्शन और योग्यता आदि के लिए आप ये वेबसाइट दी गई है, इसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन और डाल दूंगा टेलीग्राम चैनल पर, वहां पर जाकर आप इसे क्लिक करके पहुंच पाएंगे विद्यालय की वेबसाइट पर। तो वैकेंसी कहां से आई हुई है आपको बता दें कि देखो पहले तो ये कि ये सत्र 2024-25 के लिए संविदा शिक्षक की वैकेंसी है और ये वैकेंसी है हरियाणा से, पिंजौर में। अब आप लोगों में से कई सारे लोग एक सवाल करते हैं कि फ्रेंड यहाँ पर सर आप ऐसी वैकेंसी जो कि कॉन्ट्रैक्ट बेस की होती है उसके बारे में जानकारी क्यों देते हैं? ये एक अच्छा सवाल है आप लोगों का। तो फ्रेंड्स मैंने वो दौर भी देखा है जब एक लाचारी होती है, जब आपके पास पैसे नहीं होते हैं, घर से पैसे या तो मिलते नहीं हैं या तो मिलते हैं तो थोड़ी सी मतलब आपको लगता है कि यार मतलब पैसे आप लेना नहीं चाहते, आपका स्वाभिमान जब आड़े आने लगता है, आपको लगता है कि घर से पैसे ना ही लेने पड़े तो बेहतर है। तो ऐसी कंडीशन में ये जो जॉब्स होती हैं आपके लिए बड़ा सहारा होती हैं। आपको 15 से बीस हज़ार रुपये ही मिले, लेकिन अगर इतने भी पैसे आपको मिल जाते हैं तो आपका एक तो महीने का खर्चा आसानी से चल जाता है। दूसरी बात यहाँ पर ये होती है कि आपके अंदर आगे बढ़ने के लिए एक आग उत्पन्न हो जाती है।
और आपको लगता है कि ये नौकरी तो नहीं करनी है, इसे बेटर करनी है, तो आप थोड़ी और मेहनत करने लग जाते हो। क्योंकि कहते हैं ना कि आप युद्ध के बाहर कल्पना कर रहे हो केवल लड़ाई की, या फिर आप लड़ रहे हो। तो अगर आप लड़ रहे हो तो आपके पास अनुभव ज़्यादा होगा। तो ये जो जॉब्स होती हैं ये आपको अनुभव देती हैं, आपको आगे बढ़ने के लिए अवसर देती हैं। साथ ही साथ आप जब इस नौकरी में रहते हैं, भले ही कॉन्ट्रैक्ट बेस की नौकरियां होती हैं, लेकिन जब आप नौकरी में रहते हैं तो उस दौरान आपकी जो जान पहचान होती है, परिचय होता है, जो आपका दायरा होता है वो बढ़ता है। उससे आपको नई नई जो अवसर होते हैं उसके बारे में पता चलता है, नई नई चीज़ों के बारे में जानकारी होती है, आपका जो विज़न है वो विस्तृत होता है। तो इसलिए इसलिए मैं आपको इन सारी चीज़ों के बारे में बताता हूँ ताकि आप थोड़ा सा आत्मनिर्भर हो सकें और अपनी तैयारी को और अच्छे लेवल पर ले जा सकें। और अगर आप घर से पैसा नहीं लेना चाहते तो आप यहाँ पर जॉब कर सकते हैं। यहाँ पर भी आपको अच्छी खासी सैलरी मिल जाती है जो कि आपके लिए तो पर्याप्त होती है। खैर, ये दोनों नोटिफिकेशन आपको मिल जाएंगे हमारे टेलीग्राम चैनल study with Gyan Prakash पर, और हमारा जो फेसबुक पेज है study with gyan prakash, अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो अभी जाके ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पर भी मैं इसे पोस्ट कर दूंगा, वहाँ से भी आप इसे क्लिक करके पहुँच सकते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर। बाकी जानकारी भी मैं दोनों जगहों पर शेयर करता रहूँगा। और फ्रेंड्स, अगर आप ट्विटर पर हैं, जिसको अब एक्स कहते हैं, तो हमें ट्विटर पर भी आप फॉलो कर सकते हैं और आप मुझे सर्च करिएगा at the rate study with Gyan लिखकर। आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर देखेंगे ये जो पीएम श्री केंद्रीय विद्यालय जी सी सी आर पी एफ पिंजौर पंचकुला की ये ऑफिशियल वेबसाइट है। और यहाँ पर आपको केंद्रीय विद्यालय वाली जो वैकेंसी है कॉन्ट्रैक्ट बेस वाली, तो अनाउंसमेंट सेक्शन में व्यू ऑल पर क्लिक करते ही आपको दिख जाएगी। ठीक है, तो ये वेबसाइट हो गई। आगे बढ़ते हैं, चलते हैं कुछ और खबरें हैं जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं, जैसे कि उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय की सत्र 2024-25 की बीएड और बीएड स्पेशल एजुकेशन की प्रवेश परीक्षाओं में इकहत्तर फीसदी उपस्थिति रही है। प्रयागराज समेत 10 जिलों में 13 केंद्रों पर शनिवार को ही परीक्षाओं में किसी तरह की गड़बड़ी की सूचना नहीं है। समन्वयक प्रोफेसर पी के स्टालिन ने बताया है कि बीएड प्रवेश परीक्षा में चार हज़ार तिरालीस अभ्यर्थी जो थे वो पंजीकृत थे। इनमें अट्ठाईस सौ साठ अभ्यर्थी परीक्षा में शामिल हुए। बीएड स्पेशल एजुकेशन की प्रवेश परीक्षा में 2000 से 1431 अभ्यर्थी परीक्षा में शामिल हुए। तो ये हो गया न्यूज। और मास्टरमाइंड राजीव की जमानत खारिज, R O R O paper leak मामले में अब तक 16 लोग भेजे जा चुके हैं जेल। तो R O A R O paper leak में 16 आरोपी पर चार्जशीट बहुत जल्द बन जाएगी। एसटीएफ पहले दाखिल कर सकती है प्रारंभिक, बाद में पूरक आरोप पत्र। तो R O R O paper leak में अब तक कुल 16 लोग आरोपी बनाए गए हैं, सभी जेल में हैं। एसटीएफ सूत्रों का कहना है कि बयान दर्ज करने के बाद प्रकरण में प्रारंभिक चार्जशीट दाखिल की जा सकती है। इनमें इन सभी 16 आरोपियों के नाम हो सकते हैं जो अब तक इस मामले में आरोपी बनाए जा चुके हैं। फरार चल रहे आरोपियों के संबंध में विवेचना जारी रखी जा सकती है और उनकी गिरफ्तारी व साक्ष्य एकत्र करने के बाद पूरक चार्जशीट भी दाखिल की जा सकती है। फिलहाल 3 आरोपियों की है तलाश। अभी 3 आरोपी हैं जिसमें पुष्कर पांडे, कामेश्वरनाथ मौर्य और शिवानी सिंह शामिल हैं। पुष्कर मास्कर पुष्कर जो है वो मास्टरमाइंड राजू नयन मिश्रा का करीबी है। और राजू नयन मिश्रा के बारे में बात करें तो जिला अदालत ने R O R O paper leak का मास्टरमाइंड राजू नयन मिश्रा उर्फ राहुल मिश्रा की जमानत खारिज कर दी है। यह आदेश अपर सत्र न्यायाधीश रत्नेश कुमार श्रीवास्तव की अदालत ने दिया है। कोर्ट ने कहा कि पेपर लीक से योग्य अभ्यर्थियों में बढ़ रही कुंठा और परीक्षा प्रबंधन से लोगों का भरोसा उठ रहा है, इससे सभ्य समाज और चयन आयोग की छवि धूमिल होती है, लिहाजा याची पर लगे आरोपों में जमानत दिया जाना उचित नहीं है। तो ये खबर है। और चिकित्सक के बेटे ने नीट में आवेदन से पहले ही साल भर से कर ली थी सेटिंग। तो नैनी स्थित अस्पताल संचालक के बेटे ने अपनी जगह बैठाया था साल भर। बिहार पुलिस मार चुकी है अस्पताल में छापा, अब नैनी पुलिस भी अलर्ट। रिजल्ट के बाद होनी थी, मतलब यहाँ पर चार लाख रुपए में पूरी डील हुई थी। और सूत्रों के मुताबिक परीक्षा खत्म होने के बाद बिहार के मुजफ्फरपुर में मिठनपुरा थाना स्थित डीएवी पब्लिक स्कूल केंद्र में साल भर हुक्मा राम से विस्तृत पूछताछ की गई। केंद्र प्रबंधन के साथ ही नीट पर्यवेक्षक और अन्य अफसरों ने भी उस पूछताछ की तो पता चला कि रुपए के लालच में जो ये हुक्मा था ये साल भर बन के बैठा था। और उसने ये भी बताया कि राज ने उससे आवेदन से पहले ही सेटिंग कर ली थी, मतलब फोटो वोटो जो लगाया था वो पहले से ही बात इसकी चल रही थी कि तुम्हें ही बैठना है। और चार लाख रुपए में बात हुई थी, एक लाख एडवांस दिया था, बाकी तीन लाख रिजल्ट आने के बाद देने की बात यहाँ पर कही गई थी। तो ये आज की न्यूज अपडेट है फ्रेंड्स। और अगर ये सेशन आपको अच्छा लगता है तो लाइक और शेयर आप लोग जरूर किया करें। और आप लोगों से बस यही कहना चाहूँगा कि आप लोग करंट अफेयर पर विशेष फोकस करें। अगर आप कोई तैयारी नहीं भी कर रहे हैं तब भी आप लोग पढ़ें। और इसके लिए मैं बहुत ही शॉर्ट में मात्र तीन से पाँच मिनट के अंतर्गत कुल मिला के दस से बारह प्रश्नों की क्विज बना के ले आता हूं और इसे इस चैनल पर आठ बजे मैं अपलोड करता हूं। हालांकि तो आठ बजे आपको ये वीडियो मिलता है और मात्र पाँच मिनट में आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपका जीएस करंट कितना स्ट्रांग है। और इसके बाद अगर आप R O R O, U P triple S C, U P P S C और अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में जीएस की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारा जो नया चैनल है ओनली जीएस मास्टर क्लास उसको ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। प्रतिदिन दस प्रश्नों का एक सेट आपको यहाँ पर दिया जाता है। और फ्रेंड्स ये प्रश्न बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं जो अभी हाल ही में परीक्षाएं हुई होती हैं, या तो डायरेक्टली वहीं से क्वेश्चन होते हैं या फिर सेम उसी प्रकार के प्रश्न होते हैं जो कि एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो आप ये पता कर सकते हैं कि आपकी तैयारी का स्तर क्या है। तो चैनल का नाम याद रखिएगा only जीएस master class. Video को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you.